Hello friends, this is Golden Kumar and welcome to my channel. तो आज हम लोग बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है यहाँ पे पृथ्वी की आंतरिक संरचना। क्योंकि यहाँ से जो रियल एक जो जियोमॉर्फोलॉजी की जो क्लास स्टार्ट होनी चाहिए वो यहाँ से क्लास स्टार्ट हो जा रही है। और आने वाले क्लासों के लिए देखिए यहाँ पे बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि जब तक आप इसको समझ नहीं पाएंगे आगे कहीं ना कहीं आपको समझने में दिक्कत होगी। तो इस क्लास में हम लोग बेसिकली पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना की बात करेंगे और उससे पहले हम लोग बाह्य संरचना की भी बात करेंगे। और आंतरिक संरचना को देखिए यहाँ पे कई तरीके से यहाँ पे बांटा गया है और ये जो बांटने का आधार है कई सारा आधार है, जिससे घनत्व है, दबाव है, तापमान है, भूकंप है, ज्वालामुखी है। कैसे इनके लेयरों को, पृथ्वी के लेयरों को यहाँ पे बांटा गया है, क्रस्ट, मेंटल कोर, इन सारे चीज़ों को हम लोग बहुत ही विस्तार से स्टडी करने वाले हैं। लेकिन इसको समझने के लिए आप शुरू से ठीक है अंतिम तक आप ज़रूर देखिए, ताकि कॉन्सेप्ट की स्थिति से आप बने रहें, रटने की प्रक्रिया से आप कहीं ना कहीं बाहर निकल जाएं। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। अगर नए लोग हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि आने वाले दिनों में देखिए पूरी की पूरी Geography की क्लास कंप्लीट कराई जाएगी। साथ में इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट भी करते रहिए। ये हमारी प्यारी पृथ्वी, देखिए पृथ्वी जितना बाहर से एक सुंदर आकृति जो आपको दिखाई दे रही है, किसके वजह से दिखाई देती है? जनरली यहाँ पे जो नीला ग्रह बोला जा रहा है, पृथ्वी के बहुत बड़े भाग में देखिए पूरी तरीके से जल से भरा हुआ है, बहुत सारे जो भाग है स्थल खंड से भरा हुआ है। लेकिन क्या हम लोग पृथ्वी की आंतरिक संरचना को देख पा रहे हैं? ऐसा तो नहीं है, जो भी है हम लोग स्थल मंडल, स्थल मंडल के भागों को ही देख पा रहे हैं। अब स्थल मंडल देखिए, अब जो भी स्थल है, मान लीजिए कि सात बड़े-बड़े महाद्वीपों में इसको बांट दिया गया है, बहुत सारे आइसलैंड इसके समूह भी हैं। लेकिन अगर जो समुद्र यहाँ पे टिका हुआ है, ठीक है, पृथ्वी पूरे तरीके से घूर्णन कर रही है, घूर्णन कर रही है और इसमें समुद्र का इतना पानी टिका हुआ है, ग्रेविटेशनल फोर्स भी उसमें लग रहा है, ठीक है, एक तरंग जनरेट कर रहा है जो कहीं ना कहीं पृथ्वी का पानी नीचे नहीं गिर रहा है। देखिए आराम से घूम रहा है, घूम रहा है। अब ये जो पृथ्वी का जो पानी जो टिका हुआ है, देखिए कहीं ना कहीं नीचे भी एक बहुत बड़ा लेयर होगा, चट्टान होगा, उसी चट्टान पे पानी चल रहा है। ऐसा तो नहीं है कि पूरी जो पृथ्वी में जो पानी का जो अधिकांश भाग है सिर्फ पानी ही पानी है। तो काफ़ी ही इंटरेस्टिंग, ठीक है, इन्हीं सारी चीज़ों को हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले जानेंगे हम लोग कि पृथ्वी की बाह्य संरचना क्या होती है। इस बाह्य संरचना को जानने के बाद थोड़ा आंतरिक संरचना को हम लोग बेहद ही डिटेल्स में इसका अध्ययन करेंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बाह्य संरचना की। देखिए तब किसी भी आप महाद्वीप में जाइए, ठीक है, जो भी है अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप, वहाँ जाएंगे तो आपको क्या दिखाई देगा, प-, पर्वत दिखाई देगा। अब पर्वत क्या होगा, देखिए बिल्कुल इसका आधार चौड़ा होगा, लंबा चौड़ा, ढाल इसका तीव्र हो जाएगा। ज्यों ज्यों ऊपर की तरफ जाएंगे तो इसका शिखर भी नुकीला हो जाएगा। उससे अगर पर्वतों से जस्ट नीचे आएंगे तो आपको पठ-, पठार दिखाई देगा, प्लेट्यू जिसे बोलते हैं, मंद ढाल हो जाएगा, ऊपरी भाग पूरी तरीके से सपाट नजर आएगा। अब पठार से एज्यूम करिएगा आप नीचे आ रहे हैं, आपको मैदान दिखाई देने लगेगा। सपोज करिए कि आप हिमालय से आ रहे हैं, इस तरह की संरचना आपको दिखती जाएगी, दिखती जाएगी। मैदान यहाँ पे ऊंचाई सबसे कम इसकी होगी, समतल भी हो सकता है, उबड़ खाबड़ भी हो सकता है। अब मैदान से धीरे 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 धीरे, ठीक है, अब तटवर्ती इलाकों की तरफ जा रहे हैं, कोस्टल मिल जाएगा, कोस्टल एरिया मिल जाएगा समुद्र का। सपोज करिए कि आप हिमालय से बंगाल की खाड़ी की तरफ बढ़ रहे हैं, अब कोस्टल जो तट मिलेगा वहाँ पे, ठीक है, समुद्र का तट भाग कहलाएगा। जस्ट इसके थोड़ा सा अंदर जाएंगे यहाँ पे तो आपको मिल जाएगा महाद्वीपीय मग्न तट मिल जाएगा। अब इस महाद्वीपीय मग्न तट में देखिए ढाल बेहद मंद हो जाएगा, ढाल मंद हो जाएगा तो इसकी गहराई भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और यही कारण है कि बरसात के दिनों में महाद्वीपीय मग्न तट में पानी तो जम जाता है, लेकिन धीरे धीरे गर्मी के दिनों में क्या होता है कि पानी का लेयर धीरे धीरे कम होने लगता है, वाटर लेवल कम हो जाता है, घास वगैरह यहाँ पे छोटी-छोटी दिखाई देने लगती है। अब महाद्वीपीय मग्न तट के जस्ट नीचे आएंगे तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे महाद्वीपीय ढाल, कॉन्टिनेंटल इसको स्लोप भी बोला जाता है। अब यहाँ पे आप जस्ट जाएंगे तो तेज़ी से आपको गहराई का एहसास होगा, यहाँ पे ढाल तीव्र हो गया, समुद्र की गहराई अब धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, यहाँ पे पानी का लेयर अच्छा खासा मौजूद रहेगा। अब महाद्वीपीय ढाल से जस्ट नीचे जाइए, नीचे जाइए तो आपको अचानक अब लगेगा कि अब कुछ समतल वाला भूभाग आ रहा है, ठीक है, स्लोप टाइप की आकृति आपको नजर आएगी। इसको बोलते हैं हम लोग महाद्वीपीय उभार, कॉन्टिनेंटल राइज के रूप में इसको जाना जाता है। अब ये कौन सा क्षेत्र होता है, तो महासागरीय जो मैदान है और महाद्वीपीय ढाल के बीच का क्षेत्र ही होता है महाद्वीपीय उधार होता है, ठीक है, उभार भी बोलते हैं, यही है कॉन्टिनेंटल राइज। अब समुद्र के अंदर अब पूरी तरीके से आप मौजूद हैं वहाँ पे, तो देखेंगे कि बहुत सारा जो एरिया है पूरे तरीके से समतल, उबड़ खाबड़, मूवी वगैरह में खूब आप लोगों ने देखा होगा, तो महासागरीय मैदान बोलते हैं, ठीक है, पूरी तरीके से समतल भूभाग है। अब कहीं ना कहीं एक उठी हुई स्थलाकृति भी आपको दिखाई देगी, उसको हम लोग महासागरीय कटक बोलते हैं, ओशियनिक रिज। काफ़ी खूबसूरत जगह होता है, समुद्र में किसी एक भाग जो होता है, ठीक है, बहुत ऊंचाई से क्या हो जाता है, उठ जाता है, तो ऊंची हुई उठी हुई पूरी तरीके से स्थलाकृति होती है।
उसके बाद कहीं ना कहीं अगर ये ऊंचाई है, ठीक है, ऐसे मान लीजिए यहाँ भी ऊंचाई है, तो बीच में कहीं ना कहीं एक गड्ढा नुमा आकृति दिखाई देगा। कहने का सेंस क्या है यहाँ पे कि दो उभरी हुई स्थलाकृतियों के बीच यहाँ पे आपको जो गड्ढा नुमा जो आकृति दिखाई देगा, यही भ्रंश घाटी, इसको रिफ्ट वैली भी बोलते हैं। अब ये जो रिफ्ट वैली होगा सिर्फ और सिर्फ देखिए स्थल भागों में नहीं पाया जाएगा, समुद्रों के अंदर भी वो सारी संरचनाएं मौजूद है। पर्वत, पठार, कटक, ठीक है, मैदान, सारी की सारी संरचनाएं मौजूद है। अब आप खुद देखिए जिम कीजिए, अब शिखर से यहाँ पे जो भ्रंश घाटी के बीच की जो गैप होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पृथ्वी के ऊपरी परत के ही भाग है, तो इसके बीच का जो गैप होगा कई किलोमीटर में इसका हमें नज़र अंतर आता है। तो इसको एक सांकेतिक चित्र के रूप से अभी आप समझ सकते हैं, बिल्कुल सिंपल है। देखिए ये पर्वत है, पठार है, मैदानी भाग है, कोस्टल इलाका है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, कॉन्टिनेंटल स्लोप, यहाँ पे कॉन्टिनेंटल राइज है, ओशियन है, ठीक है, ओशियन यहाँ पे पूरी तरीके से मैदान आ जाएगा, फिर वही कटक आ जाएगा, भ्रंश घाटी आ जाएगा। ये प्रक्रिया चलते रहती है, चलते रहती है। ये पूरा था हमारा बाह्य संरचना के बारे में। अब बात करते हैं हम लोग पृथ्वी की आंतरिक संरचना को लेके। अब देखिए हमें पता है कि पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना की जो त्रिज्या है साइंटिस्टों के द्वारा निकाला गया है तिरसठ सौ लगभग सत्तर किलोमीटर के आसपास। पीटी वगैरह में पूछ सकता है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ पे तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर अगर पृथ्वी की त्रिज्या है तो इतना अंदर तो आज तक कोई नहीं गया है, क्योंकि हमें पता है कि अंदर अंदर ज्यों जाएंगे पृथ्वी का घनत्व भी बढ़ जाएगा, TEMPERATURE भी अधिक बढ़ जाएगा, तो अंदर क्या है कोई नहीं जानता है, ठीक है। और इसके लिए अब समस्या शुरू हो जाती है वैज्ञानिकों में, बहुत सारा मतभेद यहाँ पे हम लोग देखेंगे सामने आ जाएगा। अब इसी का अध्ययन करने के लिए वैज्ञानिकों ने कई चीज़ों का सहारा लिया, जैसे किसी ने TEMPERATURE का सहारा लिया, घनत्व का सहारा लिया, ठीक है। इसके अलावा आपका कह सकते हैं कि PRESSURE हो गया, दाब का भी लोगों ने सहारा लिया, भूकंप का सहारा लिया, ज्वालामुखी का सहारा लिया, कितने लोगों ने उल्का पिंडों को भी आधार माना। कहने का एसेंस क्या है यहाँ पे कि बहुत सारी जब यहाँ पे कंट्रोवर्सी स्थिति हो गई तो किसी एक बात पे तो सहमति बनेगी ही बनेगी। तो जो सहमति बन के आई है, निकल के आई है, भूकंप को लेके सर्वाधिक जो उपयुक्त प्रमाण जो दिए गए हैं उससे हमें जानकारी मिलती है। अब आइए थोड़ा सा इन चीज़ों को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं, क्योंकि हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इम्पोर्टेंट होता ही होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम लोग बात करते हैं ड्रिलिंग की, क्योंकि अब तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर अगर पृथ्वी की त्रिज्या है तो देखिए हम लोग सोने की जब खुदाई करते हैं खानों में, ठीक है, गोल्ड माइन से यहाँ पे, तो चार किलोमीटर के आसपास मैक्सिमम गहराई चार किलोमीटर के अंदर ही आपको सोने की खान मिल जाएगी। वहाँ से निकाल के ले आते हैं। दूसरी अगर बात किया जाए पेट्रोलियम पदार्थ की, क्रूड ऑयल जो निकाला जाता है, देखिए समुद्रों में, ठीक है, समुद्र के जो क्रस्टों को तोड़ते हुए छः किलोमीटर की गहराई तक जाते जाते हमें पूरी तरीके से क्रूड ऑयल मिलना शुरू हो जाता है, ठीक है। और मैक्सिमम अभी तक इसकी खुदाई यहाँ पे छः किलोमीटर भी हुई है, कहीं कहीं पाँच किलोमीटर, चार किलोमीटर भी मिल जाती है। तो कहने का सेंस क्या है कि हम अधिक पृथ्वी की गहराई तक पहुँच ही नहीं पाए हैं, तो हम प्रत्यक्ष रूप से किसी चीज़ को कैसे मान लें। तीसरी यहाँ पे बात की जाए कि सबसे अधिक जो खुदाई हुई है आर्कटिक ओशियन में, ध्यान रखिएगा कोला क्षेत्र में हुई है, वहाँ पे 12 किलोमीटर के आसपास खुदाई है। अब इस 12 किलोमीटर और देखिए तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर, कोई कैसे अनुमान लगा सकता है कि पृथ्वी के अंदर में रियल रूप से क्या है। लेकिन फिर भी हमारे वैज्ञानिकों के द्वारा बहुत ही सराहनीय प्रयास किया गया है और देखिए किस तरीके से उनको, ठीक है, पृथ्वी के परतों को यहाँ पे लोगों ने बांटा हुआ है, उस साइंटिस्टों ने। तो ये आप देख रहे हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना यही है। देखिए शानदार पृथ्वी के अंदर कितना रहस्य छुपा हुआ है। तो बोला गया कि सबसे जो ऊपरी जो लेयर है इसको क्रस्ट बोला गया। अब जस्ट नीचे आएंगे तो यहाँ पे मेंटल बोला गया। उसके बाद से ये जो आपको पीला वाला भाग दिखाई दे रहा है पूरा, इसको कोर बोला गया। कोर को दो भागों में बांट दिया गया, इनर कोर और आउटर कोर के रूप में। अब देखिए क्रस्ट की जो मोटाई है, ऊपर वाला भाग बहुत पतला है, इसी में जो भी खनिज पदार्थ है हमारे, पानी भी कहीं ना कहीं इसी पे आ, क्रस्ट पे ही मौजूद है, जो हम लोग महज ही कि ठीक है कुछ फीट को अगर खुदाई करते हैं तो पानी निकलना शुरू हो जाता है। लेकिन एक चीज़ और आप इसमें ध्यान दीजिए कि ज्यों ज्यों आप खुदाई करेंगे, ठीक है, ड्रिलिंग वगैरह जहाँ पे होती है तो ऊपर के पदार्थों को खोदना बहुत आसान होता है, नीचे जाएंगे तो खोदना बहुत मुश्किल हो जाता है। कहने का मतलब क्या है यहाँ पे कि गहराई बढ़ने के साथ साथ डेंसिटी भी बढ़ने लग जाएगा। नीचे आप जाएंगे, नीचे के पदार्थ काफ़ी गर्म स्टेज में है, TEMPERATURE भी यहाँ पे बढ़ना शुरू हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे इन सारी चीज़ों को। अब आइए एक दूसरे फिगर के माध्यम से आप समझने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। यही एक सांकेतिक चित्र के रूप में जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाया हुआ था। तो देखिए यही है क्रस्ट पूरे तरीके से, इसी क्रस्ट में पूरा आप कह सकते हैं कि समुद्र टिका हुआ है। इसी क्रस्ट में पर्वत पठार जहाँ हम और आप खड़े हैं, इसी पे हम लोग मौजूद हैं। अब क्रस्ट है यहाँ पे, इसकी मोटाई बेहद कम है। देखिए मेंटल की मोटाई यहाँ पे काफ़ी अधिक दिखाई दे रही है और मेंटल की मोटाई से भी काफ़ी अधिक यहाँ पे कोर की मोटाई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे अब इन्हीं लेयरों को देखिए यहाँ पे जो बांट दिया गया है, तब से मैं आप लोगों को यहीं बता रहा था। पहला था क्रस्ट, ऊपर वाला जो भाग है यहाँ पे जो पतली एक लेयर होती है जिसमें हम आप, ठीक है, चट्टान पूरा जो आप कह सकते हैं समुद्री संरचना इसी क्रस्ट पे टिका हुआ है। अब इसकी क्या है यहाँ पे उपयोगिता क्या है, तो ये जो है पूरी तरीके से देखिए सियाल इसको बोलते हैं। सियाल कहने का सेंस क्या है, यहाँ पे सिलिकॉन है अधिक मात्रा में, एल्युमिनियम यहाँ पे अधिक मात्रा में मौजूद है। अब यहाँ पे दो यहाँ पे जो परतें आपको दिखाई दे रही हैं, पहला आपको देखेंगे कि महाद्वीप, महाद्वीप वाला जो भाग है ये जनरली आपको ग्रेनाइट से बना हुआ नजर आएगा, ग्रेनाइट। और आपको जो महासागर का जो स्थल भाग है जो काफ़ी चट्टानी रूप में है, तो आप देखेंगे वहाँ पे कि बसाल्ट, ठीक है, बसाल्ट चट्टानों से नजर आएगा। बसाल्ट काफ़ी एक मजबूत चट्टान है, इसीलिए उस पर समुद्र टिका हुआ है, ठीक है। उसके जस्ट आप नीचे आएंगे तो सीमा पाएंगे, इसको मेंटल वाला श्रेणी है, ये आपको क्रस्ट हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा आपको मेंटल। अब मेंटल में क्या है, सीमा, इसमें कौन कौन से खनिजों की प्रचुरता है, इसमें सिलिकॉन अधिक है, मैग्नीशियम अधिक है, और इसकी जो आ, मोटाई है काफ़ी अधिक है, आगे हम लोग देखेंगे। और इसमें जो अधिकतर है बसाल्ट चट्टान से ही, ठीक है, निर्मित संरचना पाए जाते हैं। अब कोर में आएंगे नीचे आप, तो यहाँ पे निफे इसको बोला जाता है। यहाँ पे निकेल, फेरस, इतने सारे धातुओं की अधिकता है। अब सोचिए अब खुद कि ज्यों ज्यों ऊपर है हल्की धातु मौजूद है, नीचे आएंगे भारी धातु मौजूद है, और नीचे आएंगे भारी धातु मौजूद है। कहने का सेंस क्या है यहाँ पे कि नीचे आप ज्यों ज्यों आ रहे घनत्व तो हमारा बढ़ते जा रहा है, लेकिन उसका एरिया क्या हो रहा है, जो वॉल्यूम है, ठीक है, आयतन कम हो जा रहा है। तो इससे हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि अंदर जितना हम अधिक जाएंगे पदार्थों की घनत्वता में पूरी तरीके से वृद्धि हो जाएगी, और ये जो वृद्धि होने का कारण है कहीं ना कहीं इन्हीं पदार्थों की उपयोगिता है। इसीलिए तो मैंने आप लोगों को जब सौरमंडल पढ़ाया हुआ था तो बताया था कि पृथ्वी मात्र इकलौता ऐसा ग्रह है जिसका डेंसिटी जो घनत्व है इतनी अधिक मात्रा में पाई जाती है, और जब इतनी अधिक मात्रा में पाई जाती है तो इसका ग्रेविटेशनल फोर्स है बाकी अन्य ग्रहों की अपेक्षा काफ़ी अधिक हो जाती है, क्योंकि जम के इसके अंदर भारी तत्वों की प्रचुरता है जो कि अन्य ग्रहों के बीच मौजूद नहीं है। अब आइए थोड़ा इसको और हम लोग डिटेल्स में जानने का प्रयास करते हैं। अब देखिए यहाँ पे यही था क्रस्ट, मेंटल, कोर। अब तीनों की हमने देखा था कि जो मोटाई है एक समान नहीं है यहाँ पे। अब होता क्या है यहाँ पे कि देखिए जो स्थल मंडल जो लिथोस्फीयर यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे दुर्बल मंडल दिया है, मध्य मंडल दिया है, केंद्र मंडल दिया है। एक लेयर आप समझ लीजिए, ठीक है, इस प्रकार का जो लेयर है कोई चीज़ आप परतदार चीज़ों को आप उठा के देखिए, जैसे प्याज है, बहुत बेस्ट एग्जांपल है। प्याज के लेयरों को आप छीलेंगे तो सबसे पहले उसका छिलका निकलेगा, ठीक है। छिलका निकलेगा तो फिर उसके बाद से उसकी संरचना काफ़ी लंबी चौड़ी हो जाएगी, हल्का होगा पूरा। धीरे धीरे कहने का मतलब क्या है कि आप प्याज के अंदर जाएंगे तो उसका आकार में कमी आ जाएगा, लेकिन घनत्व की दृष्टि से उसकी डेंसिटी काफ़ी अधिक हो जाएगी। यही हाल होता है हमारे पृथ्वी का, कई छिलकों में, ठीक है, कई लेयरों में पूरी तरीके से बटा हुआ नजर आएगा। ऊपर का जिसको हम लोग बोलते हैं स्थल मंडल, ये यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए केंद्र मंडल है यहाँ पे, केंद्र मंडल के ऊपर जो छिलका है मध्य मंडल है, मध्य मंडल के जो ऊपर छिलका है दुर्बल मंडल है, और इस दुर्बल मंडल के जो ऊपर है यहाँ पे स्थल मंडल है। लेकिन दिक्कत क्या है यहाँ पे कि हर एक लेयर के ऊपर एक लेयर अगर लगा हुआ है तो किसी एक लेयर में अगर कुछ हलचल हो रही है तो कहीं ना कहीं बाकी सारे लेयरों में, ठीक है, उसकी इंटेंसिटी के अनुसार हमें रियलाइज होगा ही होगा। उम्मीद है आप लोग समझ पा रहे होंगे। अभी देखिए स्थल मंडल का जो भाग है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये क्रस्ट होता है, ध्यान रखिएगा, क्रस्ट का जो ऊपरी परत आप कह सकते हैं, ठीक है, माने क्रस्ट यहाँ पे ऊपरी परत निचली परत दोनों मौजूद है। मेंटल का ध्यान से रखिएगा, यहाँ पे ऊपरी परत, यहाँ पे ये वाला जो क्षेत्र है, इन्हीं दोनों को मिला देते हैं तो हम लोग इसको स्थल मंडल बोलते हैं, इसको लिथोस्फीयर बोलते हैं। अब चूँकि ज्यों ज्यों नीचे आ रहे हैं TEMPERATURE बढ़ते जा रहा है, TEMPERATURE बढ़ते जा रहा है यहाँ पे, और लगभग, ठीक है, आप 300 किलोमीटर तक आते आते TEMPERATURE इतना अधिक हो जाता है कि लगभग 800 से लेके 1200 डिग्री सेल्सियस के आसपास हो जाता है। एवरेज निकालेंगे 1000 डिग्री सेल्सियस आ जाएगा। तो अब ये वाला जो भाग है मेंटल का, ध्यान रखिएगा, जो बीच वाला जो भाग है, ठीक है, और मेंटल के जो बीच वाला भाग है, इसको मिला के यहाँ पे दुर्बल मंडल बनाया जा रहा है, एस्थेनोस्फीयर। यहाँ पे TEMPERATURE अधिक होने के कारण इसके बहुत सारे जो पदार्थ होते हैं कहीं ना कहीं लिक्विड स्टेज में आ जाते हैं, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अब इसी दुर्बल मंडल के ऊपर जो हमारा प्लेट है स्थल मंडल तैर रहा है, कहने का मतलब क्या है, एस्थेनोस्फीयर के ऊपर लिथोस्फीयर तैर रहा है। अब इसको जब मैं आप लोग प्लेट टेक्टोनिक पढ़ाऊंगा तो पूरी तरीके से विस्तार से मैं बताने की कोशिश करूंगा कि कितने प्लेटें हैं यहाँ पे, बड़ी प्लेटें, छोट छोटी प्लेटें मौजूद है। और जब भी एस्थेनोस्फीयर में इस, इस प्रकार की हलचल होती है तो हमें वही चीज़ ऊपर जो हम लोग मौजूद हैं लिथोस्फीयर में हमें महसूस होता है। अब जस्ट देखिए मेंटल का जो नीचे वाला जो पोर्शन है इसको मिला के यहाँ पे मध्य मंडल बना दिया गया और कोर को मिला के यहाँ पे केंद्र मंडल बना दिया गया। अब स्पष्ट हो गया होगा आप लोगों को। अब इसको थोड़ा सा और हम लोग अंदर देखने के प्रयास करते हैं। अब यहाँ पे सोचिए आप लोग कि पृथ्वी घूर्णन कर रही है, अपने एक्सिस पे एंटी क्लॉकवाइज में घूम रही है।
अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर एंटी क्लॉकवाइज पे घूम रही है यहाँ पे, तो इसके अंदर जो भी पदार्थ है, अभी हमने देखा सियाल, सीमानी, फेंकिया, ये नहीं घूमेंगे। आप एज्यूम करिए ये ज़रूर घूमेगा, क्योंकि पृथ्वी के अंदर है और पृथ्वी जब घूम रहा है तो ये भी मोशन में आ ही जाएगा। जब ये भी मोशन में आ जाएगा, ये भी घूमेगा यहाँ पे, तो आपको पता है कि हम, हम मैंने बताया था कि अगर लट्टू है यहाँ पे, अगर लट्टू नाच रही है, नाच रहा नाच रहा है, ठीक है यहाँ पे, तो अगर आप ऊपर से किसी भी वस्तु को लट्टू के बाह्य क्षेत्र में रखेंगे, ये जो परिधि है तेज़ी से फेंकेगा यहाँ पे, ठीक है। कहने का मतलब क्या है यहाँ पे कि बाहर जो है यहाँ पे कहीं ना कहीं स्पीड जो है यहाँ पे बहुत तेज़ दिखाई देगा, नीचे आएंगे स्पीड कम हो जाएगा, इधर आएंगे स्पीड कम हो जाएगा। मैंने आप लोगों को बताया भी था, पृथ्वी जब घूमती है यहाँ पे तो जो पृथ्वी का घूर्णन है यहाँ पे सबसे अधिक जो घूर्णन की जो गति होती है इस भूमध्य रेखा में, इक्वेटर में सबसे अधिक होता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि देखिए एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है। कैसे होता है, तो नीचे हाई डेंसिटी वाली एनर्जी है और ऊपर लो डेंसिटी वाली एनर्जी है, और एनर्जी का फ्लो जो हमेशा होता है, ठीक है, हाई एनर्जी से लो एनर्जी की तरफ होता है, ठीक है, आसान होता है। अब यही प्रक्रिया शुरू होती है। जब पृथ्वी का जब घूर्णन शुरू हो जाएगा तो बाहर का जो देखिए क्रस्ट वाला पोर्शन पूरा पृथ्वी घूम रहा है, नीचे का भी जब बहुत सारा पदार्थ है, तो मोशन में आने के बाद अब एनर्जी का धीरे धीरे ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाता है। इसको आप मैग्नेटिक फील्ड के रूप में आप इसे समझ सकते हैं। अब होता क्या है देखिए कि एक दूसरे को ये ढकेलना शुरू कर देता है। एक दूसरे को जब ढकेलना शुरू कर जाएगा तो बहुत सारी यहाँ पे पृथ्वी के अंदर मोटी मोटी लेयरें बनना शुरू हो जाती हैं, और उसी लेयर को हम लोग बोलते हैं डिसकंटिन्यूटी, असांतत्यता या फिर उसे असंबद्धता बोलते हैं। सपोज करिए, ठीक है, कि कोई एक शहर है या कोई गांव है, बीच में कोई ऐसा ट्रांजिशनल क्षेत्र आएगा, संक्रमण क्षेत्र आएगा जो गांव में भी होगा और शहर में भी होगा, वही तो होता है असंतत्य। ठीक वही चीज़ होता है हमारी पृथ्वी के अंदर कि अब जो देखिए क्रस्ट है, ठीक है, अब क्रस्ट जो है पूरा क्रस्ट यहाँ पे एक टाइप का मौजूद नहीं है। नीचे आएंगे तो पता है हमें कि डेंसिटी बढ़ते जाएगा। अब जब इस सिचुएशन में होगा, पृथ्वी घूम रहा है, तो ऊपरी मेंटल का जो भाग है यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, ऊपरी मेंटल का जो भाग है यहाँ पे जो क्रस्ट का जो भाग दिखाई दे रहा है, बहुत सारी एक मोटी लेयर बन जाती है, मिल जाते हैं। इसी को कोनराड असंबद्धता बोलते हैं। इसकी गहराई बहुत अधिक नहीं होती है, जीरो से तीस किलोमीटर के आसपास इसकी गहराई यहाँ पे होती है। घनत्व तो भी देखिए ऊपर काफ़ी कम है, टू पॉइंट नाइन जीरो यहाँ पे इसका घनत्व है।
अब जस्ट नीचे आएंगे, ठीक है। अब कोनराड जो है बिल्कुल सिंपल है यहाँ पे कि ऊपरी जो क्रस्ट हो गया और निचली क्रस्ट के जो मिलाने वाले क्षेत्र को, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कोनराड बोलते हैं। ध्यान से देखते चलिए, कभी भी आप लोगों लोगों को रटने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया कोनराड, ऊपरी क्रस्ट एवं निचली क्रस्ट के बीच का क्षेत्र यहाँ पे मिक्स हो गया है। अब आते हैं यहाँ पे मोहोबिसिक असंबद्धता। एक साइंटिस्ट थे युगोस्लाविया के, 1909 में क्रोएशिया के एक कुल्पा घाटी पे वे कुछ वैज्ञानिक शोध कर रहे थे, वहीं पे उन्होंने इस लेयर को पाया। अब देखिए 200 किलोमीटर के आसपास ये जो क्षेत्र होता है, ध्यान से देखेंगे तो लगेगा कि क्रस्ट का ध्यान रखिएगा एवं मेंटल के ध्यान रखिएगा बीच का जो सीमा क्षेत्र आप लोगों को मौजूद नजर आएगा, क्योंकि ये पूरा ये क्या है, क्रस्ट है। और यहाँ से आपको देखेंगे तो पूरी तरीके से मेंटल नज़र आएगा, यहाँ से आप अंदर यहाँ आएंगे तो कोर नज़र आएगा। अब यहाँ पे भी बहुत सारे जो पदार्थ हैं, ठीक है, यहाँ पे भी एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है और एक बहुत मोटा लेयर यहाँ पे बन के मौजूद हो जा रहा है। इसी लेयर को उनके नाम से रखा गया मोहोबिसिक डिसकंटिन्यूटी के नाम पे। अब सोचिए पृथ्वी घूर्णन कर रही है, एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है और यहाँ पे TEMPERATURE लगभग लगभग एक हज़ार डिग्री सेल्सियस एवरेज TEMPERATURE होता है। अब ये TEMPERATURE देखिए बाहर निकलना चाहेगी चाहेगी बाहर निकलेगी तो अगर पृथ्वी की कहीं परत अगर काफ़ी कमज़ोर है तो वहाँ पे ज्वालामुखी के रूप में, क्योंकि इतने अधिक तापमान में तो कोई पदार्थ यहाँ पे सॉलिड स्टेट में रह ही नहीं सकता है। तो यही तो था, हमने देखा हुआ था, ठीक है, कि लिथोस्फीयर एस्थेनोस्फीयर के ऊपर क्या कर रहा है, तैर रहा है। तो यही था मोहबिसी का संबद्धता एस्थेनोस्फीयर। यहीं पे बहुत सारी हलचल गतिविधियां जब होती रहती है तो एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है तरंग के रूप में, रेडिएशन के रूप में होता है, सो वेव के रूप में होता है। और वहीं वेव जब बाहर निकलना चाहेगी तो आप भूकंप भी आ सकता है, ठीक है, कई जगहों पे ज्वालामुखी भी आ जाएगा नीचे की, ठीक है, क्रस्ट को तोड़ते हुए। और तो और यहाँ पे जो TEMPERATURE निकलेगा, ठीक है, जाएगा ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, तो पता है हमें कि क्रस्ट में पानी भी मौजूद है, उन पानियों को गर्म कर देगा, ठीक है। और पानी लगभग देखेंगे तो डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस से लेके दो सौ डिग्री सेल्सियस तक पानी गर्म हो जाती है। और इतना जब पानी गर्म हो जाएगा तो कोई पानी, ठीक है, भाप के रूप में रह ही नहीं सकता है, ठीक है, माने भाप बन जाएगा पूरी तरीके से। अब भाप जब बन जाएगा तो यहीं भाप बाहर निकलना चाहेगा, और ये जब भाप बाहर निकलना चाहेगा तो फिर क्या होगा फिर, ठीक है, बहुत सारे क्षेत्रों में भाप एनर्जी का प्रयोग किया जाता है, जो कहीं ना कहीं एनर्जी का बहुत बड़ा रिसोर्स है हमारी पूरी पृथ्वी में। तो कहने का एसेंस क्या है यहाँ पे कि पूरी यही प्रक्रिया चलती है। अब जस्ट नीचे आएंगे तो रेप्टी मिल जाएगा यहाँ पे, ऊपरी मेंटल और निचली के बीच के सीमा क्षेत्र, उसी प्रकार से यहाँ पे गुटेनबर्ग है यहाँ पे, ठीक है, ये बेनो गुटेनबर्ग के द्वारा 1926 में इस लेयर को यहाँ पे खोजा गया था। मैंने अंदर जाके नहीं खोजे थे, हम लोग आगे जानेंगे भूकंप में कि कैसे पता चला। ये क्या होता है, तो निचली मेंटल का क्षेत्र और उपली सॉरी ऊपरी क्रोड के जो बीच बीच का जो सीमा क्षेत्र होता है। अब देखिए यहाँ पे इसकी गहराई लगभग 2900 किलोमीटर तक हो जा रही है। और लेहमन असंबद्धता, इसको बाह्य क्रोट तथा आंतरिक क्रोट के बीच का क्षेत्र हो जाता है। अब यहाँ पे आप डिस्टेंस कवर कर लीजिए, लगभग जीरो से लेके, ठीक है, लगभग 100 किलोमीटर तक क्रस्ट की मोटाई माना जाता है, एवरेज जो दिया रहता है। उसके बाद से 2900 किलोमीटर तक लगभग मेंटल की मोटाई माना जाता है। 2900 से लेके फिर तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर तक लगभग, ठीक है, कोर की मोटाई माना जाता है। तो हम लोग देख रहे हैं कि जैसे जैसे कोर की तरफ आ रहे हैं इसकी मोटाई में भी वृद्धि होती जा रही है। साथ में डेंसिटी को भी पकड़ते रहिएगा, क्योंकि कोर तक आते आते इसकी डेंसिटी देखिए कितनी अधिक हो जा रही है। तो काफ़ी यहाँ पे हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट हो सकता है। अब आइए हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यही संरचना है, खूबसूरत संरचना है, जितना भी मैंने आप लोगों को समझाया, ठीक है। ये क्रस्ट हो जाएगा, ये मेंटल हो जाएगा, और ये जो आउटर कोर है ये हो जाएगा, और इनर कोर है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे पूरी तरीके से, ठीक है, मौजूद है। अब यहाँ पे होता क्या है कि एग्जाम में कितने बार पूछ लिया जाता है कि समस्त पृथ्वी में जो भी एलिमेंट है उसकी, ठीक है, उपलब्धि क्या, माने उसकी उपस्थिति के अनुसार आप उसे, ठीक है, उसका वैल्यू बताइए। तो देखिए यहाँ पे लोहा है लगभग साढ़े पैंतीस प्रतिशत, ऑक्सीजन है तीस प्रतिशत, सिलिकॉन है, ठीक है। वैसे ही क्रस्ट में भी पूछ लिया जाता है कि क्रस्ट में ध्यान रखिएगा जो सबसे ऊपर की जो पतली परत है, इसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आइए यहाँ पे हम लोग बात करते हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना से संबंधित प्रमाण, क्योंकि अभी तक तो हमने जो भी देख लिया, ठीक है, अब लग रहा है आपको कि कैसे बता रहा है। बताने का कारण यही है क्योंकि पृथ्वी की यहाँ पे आंतरिक संरचना के संबंध में मनुष्य का जो ज्ञान बहुत सीमित है। पृथ्वी बहुत बड़ा ग्रह है, ठीक है, इसका व्यास ऑलरेडी देखा हमने कि 6000 से अधिक है। यह अंदर से इतनी गर्म तथा घनी है कि इसके केंद्र तक कोई नहीं पहुंच सकता, लेकिन फिर भी तो प्रयास किया गया है। और इसमें जो प्रयास है, देखिए, जो भी भूगर्भ शास्त्री है, जो भी भूगर्भ शास्त्री मतलब संबंधित जो भी साइंटिस्ट है, उनके द्वारा बहुत ही शानदार प्रयास किया गया है और उन्होंने इस प्रयास को कई भागों में बांट दिया है, जिसे बताया है अप्राकृतिक साधन के रूप में, घनत्व है, दबाव है, तापक्रम है। पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों के साक्ष्य में ऑलरेडी हम लोग ले, लेकिन ले, लोगों ने देखा हुआ था द्वैतवादी सिद्धांत, अद्वैतवादी सिद्धांत, उल्का पर आधारित सिद्धांत भी यहाँ पे हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे प्राकृतिक साधन के रूप में, जैसे कि इसमें दो चीज़ इंपॉर्टेंट है, ज्वालामुखी क्रिया जो डे टू डे लाइफ में, ठीक है, कहीं ना कहीं यहाँ पे हम लोग देखते ही देखते हैं। भूकंप विज्ञान जो काफ़ी समुद्र वगैरह में काफ़ी आते रहता है, डेली के डेली आता है। देखिए ज्वालामुखी भी बहुत सारे पृथ्वी के क्षेत्रों में अभी भी एक्टिव है। अब आइए इन्हीं को आधार को मान के हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं, जो अभी तक हमने पढ़ा उसको आप लोगों को और क्लियर होते चला जाएगा। पहला यहाँ पे बात की जा रही है देखिए घनत्व पर आधारित, ठीक है, तो देखिए बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है, घनत्व पर आधारित डेंसिटी होता है, डेंसिटी बराबर होता है मास बाई वॉल्यूम। मास का मतलब क्या होता है, द्रव्यमान, ठीक है, ऐसे समझिए, और वॉल्यूम का मतलब होता है आयतन होता है। तो अगर आप मास को कांस्टेंट कर देते हैं, छेड़छाड़ नहीं करते हैं, जो भी वैल्यू है कांस्टेंट रख देते हैं, तो डेंसिटी का मास से डायरेक्ट संबंध है, डायरेक्ट आप देख रहे हैं। और डेंसिटी का वॉल्यूम से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल संबंध है, माने उल्टा है, डेंसिटी बढ़ेगा तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब पृथ्वी का जो औसत घनत्व बोला गया इसमें कि क्रस्ट, मेंटल, कोर तीनों को मिला के इसका जो औसत घनत्व निकाला गया यहाँ पे, ठीक है, 5.5 ग्राम यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब में निकाला गया। और बोला गया कि औसत जो घनत्व है लगभग 2.8 से 3.5 ग्राम सेंटीमीटर क्यूब है। अब एवरेज निकालेंगे तो हमें पता है कि 5.5 यहाँ पे है और एक क्रस्ट का जो वैल्यू है हमें पता है 3.5 है, बाकी अन्य क्रस्टों का वैल्यू हमें पता नहीं है, उसको हमने बी मान लिया। अब एवरेज निकालेंगे तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो बी का जो वैल्यू आ गया देखिए 7.5 ग्राम यहाँ पे पर सेंटीमीटर क्यूब आ गया। कहने का सेंस क्या है यहाँ पे कि क्रस्टों से अगर नीचे हम लोग आएंगे तो घनत्व तो हमें वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है, 7.5 है, और कोर तक आते आते इसका घनत्व लगभग 13 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब हो जाता है, जिसका घनत्व पूरी तरीके से हम लोगों ने ऑलरेडी देख चुका है। अब इसी को आधार पे मानते हुए यहाँ पे दो लोगों की उल्लेखनीय भूमिका है, दोनों लोगों ने अलग-अलग आधार मान के इसको एक्सप्लेन करने का कोशिश किया। इसमें पहला मत जो दिया गया, ध्यान रखिएगा, रासायनिक संरचना के आधार पे, रासायनिक संरचना के आधार पे इन्होंने बताया कि पृथ्वी के अंदर की जो रासायनिक संरचना मतलब समान है, यहाँ पे समानता के तत्व वहाँ पे मौजूद है। और इन्होंने एग्जाम्पल क्या लिया कि अगर PRESSURE बढ़ा रहे हैं तो डेंसिटी बढ़ रहा है, और PRESSURE डेंसिटी अगर दोनों बढ़ रहा है तो वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो इन्होंने यही बताने की यहाँ पे कोशिश की कि दाब में वृद्धि करके यहाँ पे, ठीक है, डेंसिटी में वृद्धि करके यहाँ पे ठीक है, हम लोग किसी भी पदार्थ का यहाँ पे वॉल्यूम कम कर सकते हैं और वॉल्यूम कम कर सकते हैं, आयतन कम कर सकते हैं, लेकिन कितना आप कम करिएगा, क्योंकि हर एक किसी पदार्थ का एक निश्चित, ठीक है, सीमित होने का क्षेत्र होता है, क्योंकि उस सीमितता के बाद, उस लिमिटेशन के बाद वो पदार्थ उससे आप छोटा कर ही नहीं सकते हैं, चाहे आप दुनिया के किसी भी मशीन को ले आइए। इसके आधार पे यहाँ पे इसकी आलोचना करने लगी कि भाई हर एक पदार्थ का एक निश्चित सीमा होती है, उस निश्चित सीमा के बाद वो पदार्थ छोटा हो ही नहीं सकता है, तो फिर आप इसको कितना भी बढ़ा लीजिए। रासायनिक संरचना कहने का मतलब क्या है कि पृथ्वी के अंदर सेम नहीं है, ठीक है, तो उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। दूसरा मत यहाँ पे इन्होंने दिया, जिसको सर्वाधिक कह सकते हैं कि इन दोनों में प्रमाणिक माना जाता है। इन्होंने रासायनिक संरचना को आधार माना। रासायनिक संरचना को आधार मानते हुए इन्होंने भी वही बात बोला कि रासायनिक संरचना यहाँ पे समान नहीं है, असमान है, और इन्होंने थोड़ा सा प्रयास किया और बेहतर निष्कर्ष लेके आए कि पृथ्वी के अंदर की जो रासायनिक संरचना है समान नहीं है, क्योंकि पृथ्वी के परतों पे आ जाने के बाद जाने के बाद यहाँ पे डेंसिटी बढ़ रहा है, TEMPERATURE बढ़ रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में बहुत सारे जो पदार्थ होंगे कहीं ना कहीं अलग-अलग स्टेज में यहाँ पे पाए जाते होंगे। जैसा कि यहाँ पे सियाल देखा हमने, उसके बाद सीमा देखा, उसके बाद नीफे देखा, तो पदार्थ की संरचना यहाँ पे क्या दिखाई दे रही है आपको, बिल्कुल अलग-अलग दिखाई दे रही है। तो ये हो गया डेंसिटी के आधार पे। दूसरा है यहाँ पे देखिए तापमान पर आधारित यहाँ पे दिया गया, और हमें पता है कि तापमान पृथ्वी के अंदर जैसे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे, देखिए लगभग दो से तीन डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ जाता है प्रति सौ मीटर की गहराई में। तो जब इतना तापमान अगर बढ़ जा रहा है तो पृथ्वी के लगभग नब्बे किलोमीटर तक जाते जाते तापमान इतना अधिक हो जाता है कि यहाँ पे कोई पदार्थ लिक्विड स्टेज में ही यहाँ पे रह सकता है, सॉलिड स्टेज में तो यहाँ पे रह ही नहीं सकता है, मैंने पूरी तरीके से क्या हो जाता है, लिक्विड हो जाता है। और यही कारण है यहाँ पे कि कुछ वैज्ञानिकों ने पृथ्वी के आंतरिक जो क्रोड है कि क्रोड तक आते आते यहाँ पे तापमान इतना अधिक हो जाता है कि ये सूर्य के तापमान का यहाँ पे बराबर हो जाता है। तो काफ़ी ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। लेकिन हमें पता है कि पृथ्वी के अंदर किस जो सारी लेयर है, ठीक है, जब यहीं पे लिक्विड हो जा रहा है नब्बे किलोमीटर में तो बाकी भी लिक्विड होना चाहिए, और ऐसा हमें पता है कि ऐसा नहीं है, ठीक है। भूकंप पढ़ाऊंगा मैं, सबका सब आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, फिलहाल इसे ध्यान रखते चलिए। तो ये भी बहुत स्पष्ट प्रमाण नहीं है। तीसरा है यहाँ पे उल्का पिंड पर आधारित यहाँ पे प्रमाण। अब देखिए उल्का पिंड बिल्कुल सिंपल है, ठीक है, जो भी एस्ट्रॉयड ऊपर से गिरते रहता है पृथ्वी में आता है तो बहुत सारा तो जल कर राख हो जाता है, लेकिन जो कुछ बच के पृथ्वी में आ जाता है उस पदार्थ का जब अध्ययन किया गया तो फिर उसमें भी लेयर पाया गया पृथ्वी की तरह, ठीक है, प्याज के छिलकों की तरह जो लेयर पाया गया और उसका जब स्टडी किया गया तो बोला गया तो पृथ्वी की तरह है। तो इसीलिए कितने साइंटिस्ट लोग उल्का पिंड को यहाँ पे आधार मान के पृथ्वी की संरचना को बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो भी बहुत अधिक हद तक यहाँ पे सही साबित नहीं हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे दाब पर आधारित, इसे समझने का पूरा का पूरा आप लोग प्रयास करिएगा क्योंकि ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें बताया गया कि जो पदार्थ का जो गलनांक होता है PRESSURE से इसका सीधा संबंध होता है, माने PRESSURE को जितना दबाएंगे आप, ठीक है, फिर ये जो PRESSURE है, PRESSURE को जितना पुश करेंगे, जितना इसको इंक्रीज कर देंगे, पदार्थ का मेल्टिंग पॉइंट भी उतना ही बढ़ते चला जाएगा। मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? तो वह तापमान जिस पर कोई भी पदार्थ पिघलना शुरू कर देता है, ठीक है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल के माध्यम से कुछ समझने का हम लोग प्रयास करते हैं। अब देखिए एक कंटेनर है, यहाँ पे कोई भी पदार्थ को यहाँ पे रखा गया, मेल्टिंग पॉइंट इस पदार्थ का 40 डिग्री कर दिया गया। अभी हमने देखा कि तरल अवस्था में, अब इस TEMPERATURE को 50 डिग्री क्या किया हमने, बढ़ा दिया, ठीक है, बाहर से दे रहे हैं, सपोज करिए गर, इसको गर्म कर रहे हैं, ठीक है। दूसरे स्टेज में यहाँ पे देखिए कि मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पे हमने सेम रखा, कांस्टेंट रख रहे हैं, तीनों जगह मेल्टिंग पॉइंट हम लोग कांस्टेंट रखते हुए बाहर के TEMPERATURE को इसको क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। फिर भी यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पदार्थ ठोस अवस्था में है, ठोस अवस्था में है। इसका कहने का एसेंस क्या है कि PRESSURE को अगर दो गुना भी हम बढ़ा देते हैं, तीन गुना भी बढ़ा दे रहे हैं, तो अंदर के पदार्थ को हम सेम यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि PRESSURE बढ़ रहा है तो TEMPERATURE भी बढ़ रहा है, ध्यान रखिएगा। और PRESSURE और TEMPERATURE को बढ़ा के हम किसी भी पदार्थ को, बिल्कुल इम्पोर्टेंट लाइन है कि हम लोग उसे सॉलिड स्टेट में, ठोस रूप में हम लोग रख सकते हैं। और यही तो होता है पृथ्वी के अंदर, क्योंकि देखेंगे आप कि यहाँ आते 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 PRESSURE है अधिक हुआ है, लेकिन इतना अधिक नहीं हुआ है, TEMPERATURE अधिक हुआ है। तो यहाँ पे कुछ पदार्थों की अवस्थिति ही ऐसी है कि एस्थेनोस्फीयर तक आते आते पदार्थ लिक्विड स्टेट में पाए जाते हैं। और यही लिक्विड वाला जो पदार्थ है यहाँ पे बेसाल्ट चट्टान वगैरह निकल के बाहर निकलता है ज्वालामुखी के रूप में, पृथ्वी की क्रस्ट को तोड़ते हुए। लेकिन जस्ट नीचे आएंगे, नीचे आएंगे यहाँ पे तो PRESSURE भी अधिक हो जाएगा, ठीक है, TEMPERATURE भी अधिक हो जाएगा। और यहाँ पे कुछ ऐसे पदार्थों का जो नेचर है कि अब लगभग आउटर कोर तक बाहर ये पदार्थ पूरी तरीके से ठोस रूप में हो जाता है। फिर आप आउटर कोर तक आते आते, ठीक है, यहाँ पे पदार्थ फिर से लिक्विड स्टेज में आ जाता है। तो ये किस पे डिपेंड करता है, कौन सा पदार्थ पे हम कितना PRESSURE जनरेट कर रहे हैं, कितना TEMPERATURE जनरेट कर रहे हैं, ये मायने रखता है। और इनर कोर में पूरा पदार्थ ठोस अवस्था में जनरेट हो जाता है, ठीक है। तो पूरी तरीके से देखिए यहाँ पे यह स्पष्ट नहीं हुआ कि पृथ्वी की किस परत किस अवस्था में मौजूद है, क्योंकि ये जो मैं आपको बातें बता रहा हूँ ये भूकंप पे आधारित मैं बातों को बता रहा हूँ, जो भूकंप में आगे चल के सारा का सारा चीज़ आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे ज्वालामुखी पर आधारित। तो अभी मैंने बताया आप लोगों को, अब एस्थेनोस्फीयर से जो भी यहाँ पे मैग्मा के रूप में देखिए यहाँ पे बसाल्ट चट्टानों का जो निष्कासन हो रहा है, कहीं ना कहीं लिक्विड स्टेज में हो रहा है, तो इससे हमने आसानी से पता लगा लिया कि नीचे का जो पदार्थ है जो निकल रहा है वो पूरी तरीके से लिक्विड स्टेज में मौजूद है, लेकिन पूरा का पूरा नहीं है, एस्थेनोस्फीयर तक सीमित है। यही पदार्थ जब ऊपर निकलती है, ठीक है, तो ज्वालामुखी के रूप में आती है। जो पदार्थ नहीं निकल पाया, अब जो भी यहाँ पे समझिए वाटर है, इस वाटर को क्या कर देगा, गर्म कर देगा, लगभग डेढ़ सौ से लेकर दो सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करेगा तो वो पानी पानी नहीं रह जाएगा, वेपर बन जाएगा और वेपर वाष्प बाहर निकलना चाहेगी और जहाँ निकलेगा उस भाप का, ठीक है, स्टीम, ठीक जो होता है उसको एनर्जी के रूप में यहाँ पे प्रयोग किया जाता है, बिजली वगैरह वहाँ से जनरेट किया जाता है। अब अंतिम है यहाँ पे जिसका बेसब्री से इंतजार था, भूकंप पर आधारित, ठीक है। तो देखिए पृथ्वी की किसी भी जगह पे अगर भूकंप आए, सपोज करिए कि भूकंप यहाँ आ रहा है, तो यहाँ पे लगभग मतलब यहाँ पे कई सारा स्पीड यहाँ पे काम करता है। यहाँ पर और खासकर यहाँ पे ध्यान रखिएगा ध्वनि का वेग काफ़ी ठीक ठाक, ठीक है, होता है, काफ़ी स्पीड उसकी तेज़ होती है। तो यहाँ भूकंप आया और पृथ्वी के इस हिस्सों तक यहाँ पे भूकंप शास्त्रियों के द्वारा जो भी सिस्मोग्राफी जो टेक्नोलॉजी होता है उसको उपयोग करके पता लगा लिया जाता है। अब यहीं से प्रक्रिया शुरू हो जाती है कि ये भूकंप आया और यहाँ तक जो भी वेव आया उसको साइंटिस्टों ने पता लगा लिया। तो अब जो वेव होता है एक प्रकार का नहीं होता है, primary wave, secondary wave, longitudinal wave. अब जब तक इसको जाने बिना हम लोग इसका पूरी तरीके से स्टडी नहीं कर पाएंगे, लेकिन यही प्रक्रिया है, मैं आप लोग को क्लू दे रहा हूँ आज, ठीक है, कि लोग जो भी साइंटिस्ट यहाँ पे आसानी से पता लगा लेते हैं। अब सोचने वाली बात है कि जो प्राइमरी वेव है, सेकेंडरी वेव है, लॉन्गिट्यूडनल वेव है, क्या सारे के सारे इस पृथ्वी को पास कर जाते हैं? ऐसा नहीं होता है। अब इसको हम लोग आगे की क्लास में देखेंगे, लेक्चर ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो चुका है। तो कल मैं आप लोगों को भूकंप पर आधारित कैसे भूकंप आता है, ठीक है, कौन कौन से वेव कहाँ कहाँ जनरेट होती है, क्या बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल ट्रांसवर्स वेव, बेहद ही डिटेल्स में आप लोगों को बताऊंगा, जो कहीं से आप लोगों को रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आज के लिए ठीक है फ्रेंड्स, लेक्चर इतना ही, हम लोग बाइंड अप करते हैं, कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट क्लास में भूकंप से संबंधित चीज़ों को पूरी तरीके से आप लोगों को शेयर करूंगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर लेक्चर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे आप शेयर करें, ठीक है, और thanks for watching, God bless you.